हाय फ्रेंड्स, आज मेरे घर में कुछ गेस्ट आ गए थे तो उन्होंने फरमाइश की कि बेटा कुछ अपने हाथों का स्पाइसी और यम्मी सा कुछ अलग सा डिश बनाकर खिलाओ। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज कुछ मेंदू वडा से एक्सपेरिमेंट किया जाए। तो मैंने आज मेंदू वडा की ऐसी रेसिपी उन लोगों को खिलाई जो उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आई और बनाने में भी बहुत मज़ा आया। तो दोस्तों, क्या कहते हैं, चलना है मेरे साथ इस नरम नरम सी स्पाइसी सी सब्ज़ी को कैसे बनाना है? तो चलिए मेरे साथ लास्ट तक वीडियो में बने रहिए। तो दोस्तों, यहाँ पर मैंने एक कप के करीब ये छिले हुए उड़द के दाल को भिगोकर कम से कम तीन से चार घंटे मैंने भिगोकर रख दिया था और ये बहुत जल्दी ही फूल कर सेट हो जाती है। तो यहाँ पर मैंने चार पाँच घंटे पहले इसे भिगोकर रखा था। अब उसे मैंने अच्छे से धुलकर वॉश करके इसे मिक्सर ग्राइंडर में डाल दिया। ये देखिए, इस तरीके से हम इसमें डालकर एकदम फाइन पेस्ट नहीं, कुछ दरदरा सा हम इसे पीस कर तैयार करेंगे। तो ये लीजिए, मैंने मिक्सर ग्राइंडर में अपने ये उड़द के दाल को इसमें डाल दिया और डालकर एकदम बढ़िया सा इसको पेस्ट बना लिया है। ये देखिए, मैं अपने हाथों से इसे आपको निकाल कर दिखाती हूँ। ये मैंने एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनाया है दोस्तों, क्योंकि इससे वो वड़े में वो जो ट्रेडिशनल टेस्ट आता है वो नहीं आ पाता। तो इसलिए मैंने यहाँ पर कुछ दरदरा सा ही इसे पीस कर तैयार कर लिया है। तो बस ये लीजिए, आपके ये जो उड़द दाल के पेस्ट हैं वो बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम इसमें जब ये पीसकर तैयार हो जाएंगे दोस्तों, तो यहाँ पर हम इसे तकरीबन एक बड़े स्पून से की मदद से इतना सा हम निकाल कर अलग रख लेंगे। आप ज़रूर सोच रहे होंगे कि ये मैंने अलग क्यों निकाला है, बताती हूँ दोस्तों, थोड़ा सा सब्र रखिए, इसका भी यूज़ करेंगे हम, लेकिन कुछ देर बाद। तो बस इसे हम यहाँ से निकाल कर अलग रख लेते हैं। अब ये रहे हमारे ये पेस्ट, तो इनको हम ज़रा सा पानी डालकर अच्छी तरीके से इसे फेंट लेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर विस्कर की मदद से इसे अच्छी तरीके से फेंटना फेंटना शुरू किया है। तो यहाँ पर अगर आपसे हो सके तो आप विस्कर से कीजिए, नहीं तो हाथों की मदद से ये बहुत अच्छे से फिट कर तैयार हो जाते हैं। तो मैंने आपको दोनों तरीक़ों से आपको बता दिया, आप जैसे इसको आप फेंट सकें आप उस तरीके से करिए। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छी तरीके से फेंट कर तैयार कर लिया। अब ये कैसे ये फिट कर सेट हुए हैं, इसका साइन मिलता है ये इस पानी में। आप एक कटोरी पानी में ये जो हमारे फिटे हुए पेस्ट हैं उन्हें डालेंगे, अगर वो ऊपर आ जाते हैं तो इसका मतलब आपका ये पेस्ट बिल्कुल नरम बनकर तैयार होगा।
तो ये आपके फेंट कर तैयार हो गए। अब हम इसमें दो पिंच के करीब हींग डालेंगे, आधा चम्मच के करीब ज़ीरा और एक चम्मच के करीब यहाँ पर ये चॉप किए हुए, फाइन चॉप किए हुए हरी मिर्च को डाल देंगे। और हाँ, स्वाद अनुसार नमक डालना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों, वरना सब खाकर आपको बहुत ज़्यादा गालियाँ देंगे। तो नहीं भाई, हमें ऐसा नहीं करना है। हमने नमक डाल दिया है और इसे अच्छी तरीके से मिलाकर तैयार कर लिया है। तो ये लीजिए भाई, आपके medu vada बनने वाली ये जो बैटर है वो बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। अब हम चलते हैं इसे बड़े के शेप में छानने के लिए तैयार हो जाएँगे। तो यहाँ पर हम अपने हाथों में ज़रा सा पानी लगा लेंगे। इससे होगा ये कि ये बहुत अच्छी तरीके से शेप में बनकर तैयार हो जाएँगे। अब हम इन्हें हाथ भी, हाथ के बीचों बीच इसे रखेंगे और एक उंगली से इसमें होल कर देंगे। और ये जो आपके गर्मा गर्म तेल बनकर गर्म हो गए हैं, उनमें हम medu vada को एक एक करके सारे डालकर तैयार कर लेंगे। तो लीजिए, हमारे ये सारे जो वड़े हैं वो कढ़ाई में जा चुके हैं। अब हम इन्हें मीडियम फ्लेम पर जब तक ये सुनहरे कलर के हो नहीं जाएँगे, हम इन्हें इसी तरह फ्राई करेंगे। ये देखिए कितने बढ़िया फूले फूले से हमारे ये वड़े तैयार हो रहे हैं ना दोस्तों। तो बस इसी तरह आपको भी इसी फॉर्म में आपको इसे फ्राई करना है। तो देखिए दोस्तों, जैसे ही हमारे ये medu vada हल्के सुनहरे कलर के हो जाएँगे तो हम इसे इस तरीके से कढ़ाई से निकाल कर अलग रख लेंगे। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा दोस्तों ऑयली बनता तो ज़रूर है, लेकिन खाने में बहुत ज़्यादा यमी लगता है। ये देखिए मैंने सारे वड़ों को निकाल कर कढ़ाई से अलग रख लिया है। अब मैं आपको इसे तोड़ कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितने नरम और सॉफ्ट फुले फुले से ये हमारे वड़े बनकर तैयार हो गए हैं और बीच में भी देखिए अच्छे से पक गए हैं। तो लीजिए ये हमारे सारे वड़े बनकर तैयार हो गए हैं, एकदम सॉफ्ट। तो अब चलते हैं हम इसे सब्ज़ी बनाने के प्रोसेस पर। तो यहाँ पर हम एक बाउल में, ये याद है ना जो हमने यहाँ पे थोड़ा सा बैटर निकाल कर अलग रखा था, हाँ बस उसी को हम एक बाउल में इस तरीके से इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हमें इसमें इसे धीरे धीरे पानी डालते हुए इसे एकदम से फेंट कर तैयार कर लेना है। इसमें बिल्कुल भी लम्स ना पड़े। तो इसके लिए हम पहले एक कप के करीब पानी इसमें डालकर अच्छी तरीके से इसको ब्लेंड कर लेंगे।
ये देखिए, मैं स्पून से आपको उठाकर दिखाती हूँ, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है और ये अच्छे से मेल्ट हो गए हैं। तो बस जैसे ये हमारे ये बैटर मेल्ट हो जाएंगे तो इसमें हम धीरे-धीरे करके करीब आधा लीटर के करीब यहाँ पर पानी हम डाल देंगे। पानी इतना ही आप डालिए दोस्तों कि ये बिल्कुल एकदम सा भी ये हार्ड में बिल्कुल ना दिखाई दे, एकदम लिक्विड फॉर्म में ये हो जाए। बस इतनी क्वांटिटी में ही आपको पानी डालना है। तो ये देखिए, ये हमारे बैटर में पानी डल चुका है और ये फाइन हो चुका है। अब हम मसालों को तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने छोटी मिक्सी जार में करीब पंद्रह से बीस लहसुन और दो से तीन हरी मिर्च को डालकर अच्छी तरीके से इसे पेस्ट बना लेंगे। अगर आपके ये सूखे ना बन सके तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल दीजिए। तो लीजिए, ये हमारे ये पेस्ट लहसुन और मिर्च के बनकर तैयार हो गए हैं। इसमें खासियत ये है दोस्तों कि इसमें ना तो हमें टमाटर की ज़रूरत है और ना ही प्याज की। ये इन दोनों के अलावा भी एकदम सुपर यम्मी बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर हम कढ़ाई को गर्म कर लेते हैं और उसमें दो से तीन सरसों का तेल ही इसमें डालना प्रेफर करेंगे, क्योंकि इससे जो सुनाहट आती है सब्ज़ी में वो कमाल की होती है। तो ये तेल हमारे गर्म हो गए। अब इसमें कुछ तेज़पत्ता, आधा चम्मच ज़ीरा और आधा चम्मच के करीब अगर आपके पास पचफोड़न हो तो उसे डाल दीजिए, वरना स्किप कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। और साथ ही हम इसमें दो लाल मिर्च को भी डाल देंगे और इसके साथ जो हमने पेस्ट बनाया था मसाले का, लहसुन और मिर्च का, उसे भी डाल देंगे। अब वो जैसे ही रोस्ट हो जाए तो आप लाल मिर्च पाउडर कश्मीरी वाली कलर के लिए आधा चम्मच और एक चम्मच के करीब हम ये चिली फ्लेक्स को डाल देंगे। और साथ ही ये हल्दी पाउडर आधा चम्मच और आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर, इन सबको डालकर अच्छी तरीके से तकरीबन दो मिनट के लिए हम इसको भून लेंगे। एक बात और दोस्तों, अगर आपको तीखा नहीं पसंद है तो आप मिर्च को अपने क्वांटिटी के हिसाब से या अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो लीजिए, दो मिनट हमारे हो गए हैं और मसाले अच्छी तरीके से तेल में भून चुके हैं। अब जैसे ही आपके मसाले भुनकर तैयार हो जाएंगे तो हम इसमें जो हमने ये जो लिक्विड फॉर्म में अपने बैटर को बनाकर तैयार रखा था उसे हम इसमें डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर रखकर इसे धीरे-धीरे तकरीबन पाँच से छः मिनट हम इसे इसी तरह चलाते रहेंगे ताकि ये हमारे मसाले नीचे चिपके ना। अब जैसे पाँच छः मिनट तक आप इसे चलाकर रेडी कर लेंगे तो उसके बाद हम इसमें टेस्ट के अनुसार नमक डाल देंगे। यहाँ हम मैंने एक चम्मच के करीब नमक डाल दिया है, आप कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। तो बस ये आपके मसाले रेडी हो गए हैं। इसको पाँच से छः मिनट के लिए फिर से हम इसे लीड से कवर कर देंगे और अच्छी तरीके से पका लेंगे। एक बात आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि इसमें बीच-बीच में उबाल भी आने लगता है, तो इसके लिए आप चाहें तो ये ढक्कन हटाकर भी आप उबाल सकते हैं और या तो बीच-बीच में इसे ढककर पका भी सकते हैं। तो बस जैसे ही आपके ये, ये जो इसके रस हैं वो पककर तैयार हो जाएंगे मसाले, तो उसके बाद आप यहाँ पर अपने वड़ों को इसमें डाल दीजिए और डालकर पाँच से सात मिनट तक इसे फिर पका लीजिए, क्योंकि हर एक रेसिपी के लिए सबसे बड़ा सीक्रेट होता है उसका पकना। तो जब तक आप इसे पकाएंगे नहीं अच्छी तरीके से, आपकी सब्ज़ी बेहतरीन बन ही नहीं सकती, ये गारंटी है। तो दोस्तों ये रही हमारी सब्ज़ी बनकर बिल्कुल रेडी। मैंने इसे तकरीबन छः से सात मिनट अच्छी तरीके से इसे पका लिया है। अब ये देखिए हमारे ये वड़े कितने नरम नरम सॉफ्ट दिख रहे हैं, है ना दोस्तों। तो बस आपकी सब्ज़ी रेडी हो गई है। इसमें टेस्ट को और बढ़ाने के लिए हम ज़रा सा गरम मसाला डाल देंगे। अगर आपके पास किचन किंग मसाला है तो और भी अच्छा है, उससे और भी ज़्यादा टेस्ट आता है। तो यहाँ मेरे पास गरम मसाला था, मैंने उसे डाल दिया है। तो लीजिए भाई, आपकी ये medu vada ki sabji बनकर बिल्कुल तैयार है। तो आप घर में खिलाइए, दोस्तों को खिलाइए, गेस्ट को, आप तारीफ़ पाए बिना रह नहीं सकते। तो दोस्तों कैसी लगी ये मेरी वीडियो? अगर आपको प्लीज़ ज़रा से भी मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ आप मेरी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिएगा और कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये medu vada ki recipe कैसी लगी। अब ये आपकी जो सब्ज़ी बन जाएगी तो आप इसको चावल, रोटी, चपाती के साथ खाइए और इन्जॉय कीजिए।